नमस्कार दोस्तों, 19 फरवरी 2021 के daily current affairs burning news discussion में आपका स्वागत है। जल्दी से देखते हैं आज कौन कौन सी न्यूज़ है। पहली news, Quad ministers meeting, India US call for rule of law in Myanmar. India की थर्सडे को मीटिंग हुई ऑस्ट्रेलिया, जापान और यूनाइटेड स्टेट्स के साथ। आज फ्राइडे को वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। क्वाड्रिलेटरल ग्रुप की मीटिंग थी, मिनिस्टीरियल मीटिंग थी। External affairs minister S Jaishankar साहब थे, यूएस के एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर जिसको आप बोलते हो secretary of state Antony J Blinken साहब थे, और इन्होंने बैठ के बातचीत की कि ये जो म्यांमार में मिलिट्री टेक ओवर हुआ है ये सही नहीं है, democratic values of the region को ये वायोलेट करता है, कहीं ना कहीं एक रीजनल कमिटमेंट होना चाहिए towards upholding rules based international order and peaceful resolution of disputes. कहीं ना कहीं जो मिलिट्री क्रैकडाउन हुआ है उसके अगेंस्ट यहाँ पे बातचीत करी जा रही है, बट इंडिया की तरफ से कोई बहुत स्ट्रिंजेंट, इवन यूएस की तरफ से कोई बहुत स्ट्रिंजेंट स्टेटमेंट्स नहीं गए हैं म्यांमार की तरफ। हालाँकि यूएस का स्टेटमेंट ने म्यांमार को बर्मा बोला। बर्मा बहुत लंबे से म्यांमार की सरकार नहीं बुलाती है अब अपने आप को, वो अपने आप को म्यांमार कहते हैं। नेपीडॉ जो कि कैपिटल है म्यांमार की, नाइनटीन नाइनटीन, 1989 से इन्होंने अपने आप को बर्मा कहना बंद कर दिया है। 1989 से ही एक ब्रूटल क्रैकडाउन है डेमोक्रेटिक मूवमेंट के अगेंस्ट म्यांमार के अंदर। हालाँकि उनकी मिलिट्री तो 1962 से राज कर रही है। ठीक है भाई, म्यांमार के रिस्पेक्ट में मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं आपके लिए। म्यांमार पॉलिटिक्स मेरा नाम हर्षित द्विवेदी के साथ, या फिर ऑंग सैन सी क्वी जो कि वहां की डेमोक्रेटिक लीडर है, इनका नाम मेरे नाम हर्षित द्विवेदी के साथ यूट्यूब में सर्च मारिए, आपको पर्टिकुलर वीडियो मिल जाएगी, आप उस वीडियो को देख लीजिए। काफी कुछ मैंने वहां पे म्यांमार की हिस्ट्री के बारे में, पॉलिटिकल हिस्ट्री, कैसे वहां पे डेमोक्रेटिक मूवमेंट चला, इन सब चीजों के बारे में आपको वहां पे बता चुका हूँ। ठीक है, फिर यहाँ पे जो मिनिस्टर्स हैं क्वाड के, उन्होंने एम्फेसाइज किया अपना commitment to upholding a rule based international order, territorial integrity की बात कर रहे हैं, सोवरेनिटी की बात कर रहे हैं, रूल ऑफ लॉ की, transparency, freedom of navigation in international seas, peaceful resolution of the disputes, इन सब चीजों की यहाँ पे बातचीत हो रही है। हालाँकि जो चाइनीज फोर्सेस विड्रॉ हो कर रही हैं पैंगोंग सो के इलाके से पीछे की तरफ जा रही हैं, इसके बारे में यहाँ पे कोई भी बातचीत नहीं हुई। जापानीज मिनिस्टर तोशिमित्सु मोटेगी और ऑस्ट्रेलियन मिनिस्टर मैरिस पेन भी यहाँ पे प्रेजेंट थे और वो भी यहाँ पे बात कर रहे थे। कहीं ना कहीं पैंडेमिक को डील करने के लिए अफोर्डेबल वैक्सीन, मेडिसिन और मेडिकल इक्विपमेंट की यहाँ पे भी बात हो रही है। क्वाड की बात की जाए, क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग, तो उसमें चार कंट्रीज हैं, यूएस, जापान, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया, आपको पता ही है। इसको एशियन नाटो भी बोल सकते हैं। एक प्रकार का इनफॉर्मल स्ट्रेटेजिक फोरम है ये। इसकी रेगुलर समिट्स होती हैं, मिलिट्री डील्स होती हैं, मिलिट्री इंफॉर्मेशन एक्सचेंजेस होती हैं। ठीक है भाई, तो एक बेसिक सी न्यूज है जनरल स्टडीज पेपर टू में, बायलैटरल, रीजनल और ग्लोबल ग्रुपिंग्स के अंदर ये पर्टिकुलर न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है IIF report, world debt to increase in 2021। International institute of international finance ने रिपोर्ट किया है कि दुनिया बहुत ज्यादा उधार में है। इनफैक्ट अगर आप बात करो कोविड नाइनटीन के पैंडेमिक से पहले ही इंडिया बहुत उधार में थी और कोविड नाइनटीन के पैंडेमिक के बाद 2020 में इंडिया बहुत ज्यादा उधार में गई है। इंडिया और दुनिया दोनों, इंडिया तो उधार में गई है, दुनिया भी गया है उधार में, और 2021 में जो दुनिया का उधार है वो बढ़ने वाला है। यहाँ पे जो मैं स्टैटिस्टिक्स आपको बताने वाला हूँ ये पूरे दुनिया के पर्सपेक्टिव से बताने वाला हूँ।
इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ फाइनेंस का यह बोलना है कि दुनिया भर की जो सरकारें हैं, कंपनीज हैं, हाउस होल्ड्स हैं, इन्होंने 2020 में 24 ट्रिलियन डॉलर्स, 24 ट्रिलियन डॉलर्स उधार में उठाया है इकोनॉमिक एक्सपेंडिचर को बढ़ाने के लिए। ठीक है भाई, तो ग्लोबल डेप्ट है जो 2020 में वो बहुत ज्यादा बढ़ गया है। 2020 में जो ग्लोबल दुनिया का डेप्ट है it stands at 281 trillion dollars. ये सब इंटरनेशनल फाइनेंस वाला जो इंस्टीट्यूट है IIF, institute of international finance का डाटा है। तो चूंकि ये इंस्टीट्यूट ऑफ इंटरनेशनल फाइनेंस का डाटा है, आप इसको किसी भी एग्जाम में कोट कर सकते हो। तो अपने नोट्स बनाना चाहते हो तो नोट्स बना लो, नहीं तो पीपीटी रख लो। ठीक है भाई, ये जो 281 ट्रिलियन डॉलर का ग्लोबल डेप्ट है, ये ग्लोबल जीडीपी का 355% है, 355%, यानी कह लो कि कम से कम साढ़े तीन गुना है। और ऐसा बोला जा रहा है कि आने वाले 2021 में और बोरोइंग होगी। यहां पे जो बजट में बजट डेफिसिट है, जो बजट गैप है, यानी सरकार जो खर्चा करती है एक्सपेंडिचर और सरकार के पास जो रेवेन्यू आता है, पैसा आता है, इसके बीच का जो गैप है, इसको आप बजट डेफिसिट बोलते हो। तो बजट डेफिसिट बहुत बढ़ गई है। ऐसा बोला जा रहा है कि 2021 में बजट डेफिसिट और 10 ट्रिलियन डॉलर से बढ़ जाएगी और 2021 के एंड तक जो टोटल बजट डेफिसिट होगी दुनिया भर में वो 92 ट्रिलियन डॉलर्स की होगी। यहाँ पे बजट डेफिसिट का बता रहा हूं मैं, 281 ट्रिलियन डॉलर्स पूरा दुनिया का आप कह सकते हो डेप्ट था। 24 ट्रिलियन डॉलर्स इस साल में सारी कंट्रीज ने, मतलब 2020 में सारी कंट्रीज ने पैसा उधार पे उठाया। 2021 में ऐसा कहा जा रहा है कि बजट डेफिसिट 10 ट्रिलियन डॉलर से बढ़ जाएगा। टोटल 2021 के एंड तक जो टोटल बजट डेफिसिट होगा दुनिया भर की कंट्री की सरकारों का वो 92 ट्रिलियन डॉलर्स होगा। तो ये डेप्ट के ऊपर एक बेसिक डाटा यहाँ पे रिलीज किया गया इंस्टीट्यूट ऑफ इंटरनेशनल फाइनेंस द्वारा। ये क्या है? It is a trade group for global financial service industry. इसको स्टैब्लिश किया गया था 1983 में। चूंकि ये ट्रेड ग्रुप है ग्लोबल फाइनेंशियल सर्विसेज इंडस्ट्री का, तो 38 banks of leading industrialised countries ने 1983 में इस इंस्टीट्यूट ऑफ इंटरनेशनल फाइनेंस को बनाया था। आज की डेट में केवल बैंक के ही इनकी मेंबर नहीं है, इनके मेंबर में बड़े-बड़े एसेट मैनेजमेंट फर्म्स, कॉमर्शियल और investment banks, sovereign wealth funds, insurance funds, central banks, hedge funds, development banks, ये सब पार्ट बन गई हैं इंटरनेशनल फाइनेंस इंस्टीट्यूट का, जिसको आप बोलते हो इंस्टीट्यूट ऑफ इंटरनेशनल फाइनेंस। इस इंस्टीट्यूट ऑफ इंटरनेशनल फाइनेंस में 70 कंट्रीज की 450 फर्म्स आज की डेट में प्रेजेंट है। 1980 की जो इंटरनेशनल डेप्ट क्राइसिस आई थी उस समय पे इंस्टीट्यूट ऑफ इंटरनेशनल फाइनेंस बनाया गया था। तो जनरल स्टडीज पेपर 2 में इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस में पर्टिकुलर न्यूज आपको काम आएगी। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पर लाइक का बटन जरूर दबा देना दोस्तों, अगर अब तक नहीं बताया। इस वीडियो को शेयर कर दें, इस चैनल को शेयर और सब्सक्राइब कर दें। काफी मेहनत लगती है इस प्रकार की वीडियोस को बनाने में, तो आप ज्वाइन बटन दबा के हेल्प कर सकते हो। जल्दी ही अपने मेंबर्स के लिए कुछ ऑनलाइन डॉट रिजॉल्विंग वाला मैं सेशंस लेके आऊंगा, जिसके मैं लाइन आके उनके सेशंस को सॉल्व करने की कोशिश करूंगा जो मेरे मेंबर्स हैं। कोशिश करूंगा मैं ये, ताकि मैं जो अपने मेंबर्स के लिए कुछ अलग से चीजें लेके आ पाऊँ। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपकी जर्नी डॉट से जवाब दूंगा। Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए इस पर्टिकुलर लेक्चर की पीडीएफ के लिए।
Teeth from Siberian mammoths yield oldest DNA ever recorded. DNA मिला है साइबेरियन मैमोथ का। मैमोथ क्या है? तो कुछ इस प्रकार के जानवर को आप मैमोथ कहते हो। थोड़ा थोड़ा एलिफेंट के जेनस का नजर आ रहा है, एलिफेंट जैसा है, एग्जैक्टली एलिफेंट नहीं है ये, बट एलिफेंट के जेनस का है। ध्यान से देखिए इस फिगर को, ये जो जानवर है ना, ये चारों तरफ बर्फ के बीच में नजर आ रहा है। मतलब ये एक ऐसे समय पे एग्जिस्ट करता था जब आइस एज चल रही थी। अभी इन हमारे कुछ साइंटिस्ट को साइबेरिया में ओल्डेस्ट डीएनए ऑन रिकॉर्ड मिला है। इन मैमथ्स के मोलर से, यानी ये जो मैमथ जो मैंने अभी आपको हाथी टाइप के जानवर दिखाए, जो कि नॉर्थ ईस्टर्न साइबेरिया में घूमा करते थे आज से 12 लाख साल पहले, इनके अभी रिसेंटली डीएनए का एविडेंस निकाला गया है, ठीक है। और इन डीएनए के एविडेंस के बेसिस पे बताया गया कि भाई 12 लाख साल पहले ये यहाँ पे एग्जिस्ट करते थे, 1.2 मिलियन ईयर्स पहले। अभी के लिए जो ओल्डेस्ट डीएनए पाया जाता है वो कहाँ पाया जाता है? तो कनाडा की जो यूकॉन टेरिटरी है वहाँ पे घोड़ा मिला था, वो घोड़ा 7 लाख साल पहले एक्टिव था। और ये जो यहाँ पे साइबेरियन मैमथ मिले हैं, तीन बेसिकली यहाँ पे मैमथ मिले हैं, थ्री इंडिविजुअल मैमथ्स में जो सबसे पुराना है वो बोला जा रहा है कि 1.2 मिलियन ईयर्स ओल्ड है। ये क्रेस्टोवका रिवर के किनारे मिला है। एक और मैमथ मिला है वो अदायचा रिवर के किनारे मिला है, वो 1 से 1.2 मिलियन ईयर्स पुराना है। एक और तीसरा मैमथ मिला है वो चुकियोचा नदी के किनारे मिला है, वो 7 लाख साल पुराना है। जो घोड़ा मिला था कनाडा की यूकॉन टेरिटरी में वो 7 लाख साल पुराना था। अगर आप इस टाइम पीरियड को मेजर करना चाहो, हमारे पास जो रिटर्न हिस्ट्री है मैक्सिमम दो ढाई हजार सालों की है अभी से। और एक बात आपको मैं बता दूं, दो ढाई हजार साल की तो नहीं बोली, चार साढ़े चार पांच हजार साल की है, क्योंकि 2000 एडी में हम लोग अभी चल रहे हैं और ढाई हजार बीसी तक चले जाइए, ठीक है, जब ऋग्वैदिक सिविलाइजेशन थी, तो इतने साल की हमारे पास थोड़ी बहुत रिटर्न हिस्ट्री है। ह्यूमन बींग्स होमोसेपियंस कब एग्जिस्टेंट थे? 3 लाख साल पहले एग्जिस्टेंट थे, और यहां तो 12 लाख साल पहले की बात हो रही है। तो 12 लाख साल पहले तीन इंडिविजुअल मैमथ्स के रिमेन्स मिले, जिसमें जो सबसे पुराना है वो 12 लाख साल पुराना है। इन मैमथ्स को एलिफेंट का कजिन्स बोला जाता है, ऑब्वियस सी बात है, जैसा कि मैंने इनकी शक्ल दिखाई आपको, एलिफेंट जैसे लगते हैं ये। और आइस एज लैंडस्केप के समय पे ये एक्टिव थे, परमाफ्रॉस्ट कंडीशंस में रहा करते थे। इनका जो जेनेटिक मटेरियल है वो ये साफ-साफ बता रहा है कि परमाफ्रॉस्ट में रहते थे और उस परमाफ्रॉस्ट के चलते ही आज तक इनका जो डीएनए है वो प्रिजर्व रह पाया। तभी तो 12 लाख साल बाद हम लोग इनके डीएनए को पढ़ रहे हैं। मैमथ के बारे में बात की जाए तो एक एक्सटिंक्ट स्पीशीज है एलिफेंटेड, ठीक है भाई। जेनस है इसका मैमुथस। मैमुथस के लॉन्ग कर्व्ड टस्क थे, लॉन्ग कर्व्ड टस्क आपको यहाँ पे नजर आ रहे हैं, ये इसकी खासियत है भाई। ये species Europe, Africa, Asia, North America हर जगह पे पाई जाती है, ठीक है भाई, पाई जाती थी, सॉरी पाई जाती नहीं है। ये सब चीजें हम लोग स्टडी किससे कर रहे हैं? तो डीएनए से स्टडी कर रहे हैं। डीएनए क्या है?
राइबोन्यूक्लिक एसिड। इसमें दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन्स होती हैं, ये चेन्स एक दूसरे के चारों तरफ कॉइल होती हैं, एक डबल हेलिक्स बनाती हैं और इस हेलिक्स में जेनेटिक इंस्ट्रक्शंस होते हैं और ये जेनेटिक इंस्ट्रक्शंस हर ह्यूमन बीइंग के लिए, हर जानवर के लिए बहुत यूनिक होते हैं। तो इन जेनेटिक इंस्ट्रक्शन से उस जानवर के बारे में, उस पर्टिकुलर ह्यूमन बीइंग के बारे में किसी का भी आप जीनस पढ़ रहे हो, काफी कुछ आप जान सकते हो। आपको इस न्यूज में कुछ भी ज्यादा नहीं याद रखना है, आपको यह याद रखना है कि एक पाए कहाँ गए हैं, तो साइबेरिया में पाए गए हैं भाई, ठीक है ना, तीन पाए गए हैं। सबसे पुराना जो है वो क्रस्टोवका नदी पे पाया जाए, तो क्रस्टोवका नदी, अदायचा नदी, चुक्योचा नदी, ये तीनों रशिया में है, साइबेरिया में है, ये याद रखिएगा। अगर आप साइबेरिया का नक्शा देखो तो कुछ इस प्रकार का नजर आता है। रशिया बहुत बड़ा है, इसमें सेंट्रल साइबेरिया, ठीक है भाई, आपका वेस्टर्न साइबेरियन प्लेन, साइबेरिया बहुत बड़ा है, इनफैक्ट एक न्यू साइबेरियन आइलैंड्स भी पाए जाते हैं। तो साइबेरिया में तीन नदियों के किनारे इस प्रकार के जो आपके फॉसिल्स हैं वो मिले हैं, ठीक है। तो सबसे पुराने फॉसिल्स कहाँ मिले? साइबेरिया में मिले। किसके मिले? मैमथ्स के मिले, इतना तो एटलीस्ट याद ही रखना। फिर आगे बात करते हैं, Hyderabad recognised as a 220 tree city of the year. देखिए इंडिया बहुत सारी दुनिया भर में 120 सिटीज का मुआयना हुआ 63 कंट्रीज से, और इन 220 सिटीज में बावन सिटीज को रिकॉग्निशन मिला as 2020 tree city of the year. ये रिकॉग्निशन किसने दिया? आर्बर डे फाउंडेशन और फूड और एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने। और इस रिकॉग्निशन में इंडिया से केवल एक सिटी का नाम है जिसका नाम है हैदराबाद, ठीक है भाई। यहाँ पे उन सिटीज को रिकॉग्निशन दिया जा रहा है जिन्होंने अपने यहाँ पे अर्बन फॉरेस्ट को ग्रो किया है और मेंटेन किया है। ट्रीज बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं हेल्दी, रेजिलिएंट और हैप्पी सिटीज को बनाने में, और हैदराबाद ने ये एक बहुत मेजर रोल प्ले किया है इसमें। बाकी जो सिटीज हैं जिनको इनाम मिला है ज्यादातर यूएस, यूके, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा जैसी कंट्रीज में। तेलंगाना को ये जो tree city of the world का अवार्ड मिला है 2020 का Arbor Day Foundation of Food and Agriculture Organisation के द्वारा, इसमें एक तेलंगाना की सरकार का बहुत बड़ा प्रोग्राम रिस्पॉन्सिबल है जिसका नाम है हरित हरम। हरित हरम तेलंगाना की ट्री प्लांटेशन ड्राइव है जिसके चलते तेलंगाना में बहुत सारे ट्रीज को प्लांट किया गया। इतना याद रखिएगा कि इंडिया से केवल एक ऐसी सिटी है हैदराबाद जिसको 2020 tree city of the world में मौका मिला है। इस रिपोर्ट को रिलीज कौन करता है, इस लिस्ट को रिलीज कौन करता है? तो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन और आर्बर डे फाउंडेशन मिलकर रिलीज करते हैं। 120 सिटीज को एसेस किया गया, इंडिया में से केवल एक सिटी यहां पे जीत पाई है टोटल बावन सिटीज में, ठीक है भाई। जनरल स्टडीज पेपर थ्री में कंजर्वेशन और एनवायरनमेंट में पर्टिकुलर न्यूज आपको काम आएगी। फिर एक न्यूज ऑस्ट्रेलिया से निकल के आ रही कि Facebook blocks users from sharing news in Australia. भाई ऑस्ट्रेलिया की पार्लियामेंट एक लेजिस्लेशन लाने की बात कर रही है और एक इस लेजिस्लेशन के थ्रू कुछ ऐसे लॉज लाए जाएंगे जिसके थ्रू, देखिए आपको पता है कि इंडिया में भी बहुत सारे मीडिया पोर्टल्स काम करते हैं, द हिंदू हो गया, द इंडियन एक्सप्रेस हो गया, और आप the Hindu, the Indian Express का जो भी कंटेंट है उसको कॉपी करके फेसबुक पे पोस्ट कर सकते हो, ट्विटर पे भी कभी-कभी पोस्ट हो जाता है और कभी-कभी आप सीधे वहां पे क्लिक करके उसको पढ़ भी सकते हो।
ऑस्ट्रेलिया के लॉ मेकर्स ने बोला है कि ऑस्ट्रेलिया के जो भी ये जर्नलिज्म वाली मीडिया वेबसाइट्स हैं जो कि न्यूज़ पब्लिश करती हैं, अगर इनका लिंक फेसबुक या गूगल पे पेस्ट किया जाता है और लोग वहाँ पे जाके न्यूज़ पढ़ सकते हैं, तो ऐसे केसेस में गूगल को और फेसबुक को रेवेन्यू देना पड़ेगा इन मीडिया हाउसेस को। फेसबुक ने बोला हम आपको रेवेन्यू नहीं दे पाएँगे, और फेसबुक ने 18 फरवरी को अपने एल्गोरिदम में कुछ ऐसे चेंजेस किए हैं कि अब ऑस्ट्रेलियंस फेसबुक के ऊपर ऑस्ट्रेलिया के किसी मीडिया प्लेटफॉर्म की न्यूज़ को शेयर नहीं कर सकते। क्योंकि फेसबुक का यह बोलना है कि आपकी सरकार एक ऐसा नियम कानून लेके आ रही है कि फेसबुक के प्लेटफॉर्म के ऊपर अगर आपकी न्यूज़ सर्कुलेट होती है तो हमें आपको पैसा देना पड़ेगा और हमारे पास आपको पैसा देने के लिए पैसा नहीं है। गूगल के ऊपर भी इल्जाम लगाया गया है, फेसबुक के ऊपर भी ये लेजिस्लेशन लाने की बात की गई कि फेसबुक और गूगल के किसी भी प्लेटफॉर्म पे अगर ऑस्ट्रेलिया के किसी मीडिया हाउस की न्यूज़ शेयर की जाएगी तो उसके बदले में गूगल और फेसबुक को थोड़ा पैसा रेवेन्यू शेयर करना पड़ेगा उस मीडिया हाउस के साथ। फेसबुक और गूगल दोनों इसको लीगली रिजेक्ट कर रहे हैं, लेकिन गूगल ने कहीं ना कहीं रेवेन्यू शेयरिंग के एग्रीमेंट साइन करने शुरू कर दिए हैं पब्लिशर्स के साथ। फेसबुक और गूगल का यहाँ पे लॉजिक क्या है? फेसबुक और गूगल का यहाँ पे लॉजिक बहुत सिंपल है। इनका यह बोलना है कि देखिए, हमारे प्लेटफॉर्म पे जब आपकी न्यूज़ शेयर होती है तो हम एक बहुत हैवी अमाउंट ऑफ ट्रैफिक आपके पास भेजते हैं। आपको पता है कि फेसबुक पे और गूगल पे बहुत सारे लोग लॉगिन करते हैं, ट्रैफिक बहुत ज्यादा होता है और ये ट्रैफिक ऑटोमेटिकली जो न्यूज़ वेबसाइट्स हैं, जो मीडिया हाउसेज हैं, उनकी वेबसाइट पे पहुँचता है। तो फेसबुक का यही बोलना है कि भाई हम जब इतना सारा ट्रैफिक ऑलरेडी आपको दे रहे हैं, इसका मतलब हम आपको ऑलरेडी कमाई दे रहे हैं, आप, आप हमारी कमाई में से पैसा मांगो, वो तो सही नहीं है ना। तो इसके चलते फेसबुक ने क्या किया है कि अपने प्लेटफॉर्म पर से बहुत सी गवर्नमेंट और इमरजेंसी रिस्पॉन्स पेजेस जैसे कि फायर सर्विसेज, हेल्थ अथॉरिटीज और पुलिस, इन सब की इंफॉर्मेशन को पेजेस से हटा दिया है। अब ऑस्ट्रेलिया में जो भी ऑस्ट्रेलियन है वो फेसबुक के ऊपर किसी भी न्यूज कंटेंट को शेयर नहीं कर पाएँगे, चाहे वो ऑस्ट्रेलियन मीडिया से आ रही हो, चाहे वो इंटरनेशनल मीडिया से आ रही हो। ठीक है भाई, जो इंटरनेशनल यूजर्स हैं फेसबुक पे वो ऑस्ट्रेलिया की न्यूज पढ़ा करते थे, वो भी अब इसको नहीं पढ़ पाएँगे। ठीक है भाई, मीडिया हाउसेज और इंडिपेंडेंट पब्लिशर्स जो हैं ऑस्ट्रेलिया के, वो भी अब फेसबुक पेजेस पे अपने कंटेंट को पोस्ट नहीं कर पाएँगे। तो फेसबुक पे अब आपको जो मीडिया हाउसेज हैं ऑस्ट्रेलिया की, उनकी न्यूज नहीं मिलेगी। ये जो पार्लियामेंट है ऑस्ट्रेलिया की, ये इस लॉ को क्यों लेके आ रही है? ताकि गूगल फेसबुक से थोड़ा पैसा निकाला जाए और इस पैसे को उन मीडिया कंपनीज तक पहुंचाया जाए जिनके जर्नलिस्ट मेहनत कर करके न्यूज पैदा करते हैं और वो न्यूज फ्री में फेसबुक और गूगल पे सर्कुलेट करती हैं। फेसबुक गूगल का सिंपल बोलना है कि न्यूज हमारे प्लेटफॉर्म पे सर्कुलेट करती है तो क्या हुआ, हम लाखों करोड़ों की तादाद में आपके पास ट्रैफिक भेजते हैं, उस ट्रैफिक से भी तो आपकी कमाई होती है। तो ये एक तरीके का यहाँ पे लेजिस्लेशन है जिसमें फेसबुक ने साफ साफ बोल दिया है कि भैया अगर आप हमसे पैसा लोगे तो हम आपकी न्यूज़ को अपने प्लेटफॉर्म पे शेयर ही नहीं करेंगे। हालांकि इसका अलग बात है कि इससे हमारी ऑपरेशनल कॉस्ट बहुत बढ़ जाएगी, हो सकता है कि unmanageable level of financial risk आ जाए ऑस्ट्रेलिया में, किसके ऊपर, फेसबुक के ऊपर। आगे आने वाले समय में देखते हैं क्या होता है। जनरल स्टडीज पेपर वन में करंट इवेंट्स ऑफ नेशनल और इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस में चीज आपको काम आएगी। आज की final news, India Mauritius comprehensive economic cooperation agreement approve. Union cabinet chaired by prime minister Narendra Modi ने साइन किया है कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक कॉपरेशन और partnership agreement between India and Mauritius. ये एक प्रकार का फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है इंडिया और मॉरिशस के बीच में, जिसके चलते जो ट्रेड नॉर्म्स है और टू वे कॉमर्स है इंडिया और मॉरिशस के बीच में, इसको लिबरलाइज किया जाएगा। 310 ऐसे एक्सपोर्ट आइटम्स हैं जो कि इंडिया मॉरिशस में एक्सपोर्ट करेगा, जैसे कि food and beverages, textile and textile articles, base metal, agriculture products, electricals and electronic items, plastics and chemicals, wooden articles. Mauritius के 615 प्रोडक्ट्स को इंडियन मार्केट का प्रेफरेंशियल एक्सेस मिलेगा, जिसमें fresh fruits, juices, beer, alcoholic drinks, medical and surgical equipment, soap, bags और अपरेल है। ये पहला ऐसा कोई एग्रीमेंट है जो इंडिया ने किसी अफ्रीकन नेशन के साथ साइन किया। आपको बता दूं मैं कि मॉरिशस और इंडिया में बहुत जबरदस्त कल्चरल सिमिलैरिटीज है। अगर आप दुनिया भर में हिंदू मेजॉरिटी नेशंस की बात करिए, जहां पे हिंदू पॉपुलेशन 50% से ज्यादा है, तो इंडिया के बाद अगर किसी देश का नेशन आता है तो मॉरिशस है। इसके अलावा एक और देश का नेशन आता है जिसका नाम है नेपाल। फिर आगे बात करो इंडिया मॉरिशस ट्रेड रिलेशंस की। अभी के लिए इंडिया क्या क्या एक्सपोर्ट करता है मॉरिशस को, तो सीरियल्स एक्सपोर्ट करता है, cotton, petroleum products, pharmaceuticals, electrical machinery, clothing accessories export करता है मॉरिशस को। मॉरिशस क्या एक्सपोर्ट करता है इंडिया को? Pearls, iron and steel, precious और semi precious stones, optical instruments, photographic instruments और प्रिसीजन इंस्ट्रूमेंट्स। जो बायलेटरल ट्रेड था इंडिया मॉरिशस के बीच में वो 2019-20 में 690 यूएस डॉलर्स था, मिलियन यूएस डॉलर्स। 2018-19 में जो ट्रेड था वो 1.2 बिलियन यूएस डॉलर्स था। तो 2018-19 के दो, एक पॉइंट दो बिलियन डॉलर से 2019-20 के 690 मिलियन डॉलर्स, यानी ट्रेड काफी कम हुआ है। तो यहाँ पे ट्रेड को थोड़ा और बढ़ाने की बात की जा रही है। मॉरिशस की बात की जाए तो इंडियन ओशन में है ये, अफ्रीका के कोस्ट के बहुत पास है, खासकर मदागास्कर के बहुत पास है। पोर्ट लुई इसकी कैपिटल है। साउथ अफ्रीकन जो कोस्ट है आपका अफ्रीकन कॉन्टिनेंट का, to the east of Madagascar, 2000 kilometre दूर है ये। इसमें जो मेन मेन आइलैंड्स है वो है मॉरिशस, अगालेगा, रॉड्रिगस और सेंट ब्रैंडन। ठीक है भाई, यहाँ पे आपको अफ्रीका का नक्शा नजर आ रहा है, यहाँ पे आपको मदागास्कर नजर आ रहा है और यहाँ पे है आपका मॉरिशस। ठीक है भाई, मॉरिशस एक वीजा ऑन अराइवल कंट्री है। इंडिया यहाँ पे जाके टूरिज्म, मतलब आप मॉरिशस जा सकते हो without any problem. General studies paper two में, इंटरनेशनल रिलेशंस में, बायलेटरल रीजन और ग्लोबल ग्रुपिंग्स में ये चीज आपको काम आएगी। जो comprehensive economic cooperation agreement sign हुआ है इंडिया मॉरिशस के बीच में, this is a very important news. Important इसलिए भी है क्योंकि इंडिया और अफ्रीका के बीच में साइन होने वाला ये पहला कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट है। So thank you for watching friends, I hope आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो को लाइक और शेयर किए बिना मत जाना। Good bye.